नमस्ते, ओवरव्यू में आपका स्वागत है। तीन विषय, कांग्रेस ने खोला बीजेपी सरकार का काला चिट्ठा। दूसरा, उत्तर दक्षिण डिवाइड कितनी वास्तविक, और तीसरा, शरद पवार क्यों बचते हैं अजीत पवार पर कार्रवाई करने से। इन तीनों विषयों पे विस्तार से बात करने से पहले आपसे आग्रह, चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर हो सके तो चैनल की मेंबरशिप भी ले लें। मेंबरशिप का मतलब हर महीने आपको एक छोटी रकम हमें आर्थिक सहयोग के रूप में देनी है, और अगर आप हर महीने का कमिटमेंट नहीं करना चाहते हैं तो वन टाइम एक बार एक मुश्त हमारी आर्थिक सहयोग करें। आपके इस आर्थिक सहयोग से हमें चैनल चलाने में सहूलियत होती है। तो सबसे पहली बात कर लें, कांग्रेस ने खोला बीजेपी सरकार का काला चिट्ठा। बीजेपी के यहाँ से, बीजेपी में पिछले दो दिन से तीन दिन से Narendra Modi साहब पूरा अटैक कर रहे हैं नेहरू की पॉलिसी को, राहुल गांधी को, और वो नॉर्मली संसदीय परंपराओं को भी भूल गए हैं। राहुल गांधी लोकसभा लोकसभा के सदस्य हैं, वो राज्यसभा में जाके जहां पे राहुल गांधी ना मौजूद है ना सदस्य हैं, वहां पे उनकी उनको अटैक करते हैं। नेहरू को तो खैर लगातार अटैक करते हैं और बीजेपी पर से तो गांधी को अटैक करती ही आई है। इन ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं कि बीजेपी की तरफ से एक ये आया कि हम एक यूपीए शासन का 2004 से 2014 के शासनकाल का एक वाइट पेपर प्रेजेंट करेंगे कि इन्होंने क्या-क्या गलती की थी। ठीक है, चुनाव का वक्त है, मेरे हिसाब से ये पार्टी के लेवल पे होना चाहिए था, ये पार्लियामेंट में इसको लाने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए थी। लेकिन अब पार्लियामेंट का इस्तेमाल, जब मोदी जी पार्लियामेंट में बोलते हैं कि मैं 400 सीटें पार कर लूँगा, ये सब कर लूँगा, तो कौन रोकने वाला है? कौन रोकने वाला है? जो चाहे वो बोले, संसदीय हो, लोकतंत्र के वो हो, मर्यादा हो, संवैधानिक हो ना हो, वो जो चाहिए वो बोलिए। ऐसी स्थिति में जिस समय मैं ये अभी शो कर रहा हूं, तो ओरिजिनली जब वो था तो हम लोगों को था कि उनका उसका वाइट पेपर नाम रखा था, और कांग्रेस की तरफ से कल रात में आज सुबह ये आई खबर कि कांग्रेस एक Black Paper निकाल पेश करेगी बीजेपी के पिछले 10 साल के शासन का, बीजेपी सरकार का 2014 से अभी तक के शासन का, 10 साल हो ही गए हैं करीब करीब। अब अभी तक जब मैं ये रिकॉर्ड कर रहा था तब तक पहले सुबह था कि सुबह 11 बजे निर्मला जी सीतारमन जी इसको पेश करेंगे, फिर दो ढाई बजे आया, फिर अभी तक नहीं हुआ है। अगर वो होगा तो उस पर कल हम लोग चर्चा कर लेंगे, डिटेल चर्चा कर लेंगे कि उनका क्या क्या आक्षेप है और उसको कितना वाजिब और कितना सही है और उससे देश को कितना नुकसान हुआ है। लेकिन कांग्रेस ने अपना Black Paper, जिसका नाम उसने रखा है 10 साल अन्याय काल, जो न्याय यात्रा कर रहे हैं Rahul Gandhi, ये सारी चीज़ें उन्होंने एक दूसरे से जोड़ने की कोशिश की है। Rahul Gandhi जिन इश्यूज को उठा रहे हैं अपनी पूरी न्याय यात्रा में, bharat jodo yatra में, उन्हीं इश्यूज के अगल बगल ही ये बात आई है। इस ये कांग्रेस के लिए महत्वपूर्ण है। कांग्रेस इसको पूरी पूरी शिद्दत और सीरियसनेस के साथ ले रही है। इस, ये इसका प्रमाण यह है कि ये खड़गे जी ने इसको खुद इस Black Paper को लीड किया, मतलब जब प्रेस किया और प्रेस के सामने इसको उन्होंने खुद पेश किया। इसका नाम दिया गया 10 साल का न्यायकाल। एक बुकलेट है, उसमें वो आर्थिक स्थिति में आ, कितनी बुरी हुई है इस दौरान, महिलाओं पर जो हिंसा है वो कितनी बढ़ गई है, अल्पसंख्यकों के साथ जो अन्याय हो रहा है, इन सारी चीज़ों को उसमें हाईलाइट किया गया है। अब चूंकि ये कंपैरिजन अगर वाइट पेपर आ गया होता बीजेपी का, कांग्रेस के यूपीए रिजीम का, तो ज़्यादा आसानी रहती है, लेकिन वो अलग अलग भी हो जाएगा, उसमें ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। ये जो अन्याय काल, जिसको जो इसको कांग्रेस अन्याय काल बोल रही है, 2014 से 2024 का मोदी जी का शासन, उसमें उसने आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक जो अन्याय हो रहे हैं उसको हाईलाइट, उजागर करने की कोशिश की है। आ, मोदी जी ने उसमें एक इशू को बार बार उठाया है कि ये जो कांग्रेस, खा, खास करके उनका वो है कांग्रेस की राष्ट्रीय पार्टी, और नॉर्थ साउथ डिवाइड का इशू को उन्होंने इस पर बहुत जोरदार ढंग से उठाया है। उन्होंने एक इशू और उठाया, वो क्योंकि वो कहीं ना कहीं जाति जनगणना से कंफर्टेबल नहीं है, वो जाति जनगणना नहीं कराते, वो इसके विरोध में है। BJP in totality, Modi ji in person, ये सब लोग हैं। लेकिन साथ में मोदी जी हर बार ये कहने से नहीं चूकते हैं कि भाई मैं ओबीसी, मैं ओबीसी, मैं ओबीसी। आज Rahul Gandhi ने इस पे बोला है, खड़गे जी ने बोला है, दोनों लोगों ने बोला है। देखिए ये बिल्कुल क्लियर है कि जब मोदी जी जिस समय पैदा हुए, जब राजनीति में आए, जब चीफ मिनिस्टर बने, तब तक वो ओबीसी या बैकवर्ड नहीं थे। वो जिस जाति विशेष से आते थे वो सामान्य जाति मानी जाती थी, जनरल कैटेगरी। अब मोदी जी बन गए चीफ मिनिस्टर, अब तो मोदी जी जो चाहें वो करें। जैसे अभी आप उसका यहाँ के लोग समझ नहीं पाए थे, अब तो उसका नमूना देखा ही जा रहा है। उसका एक छोटा नमूना ये था कि मोदी जी ने खुद चीफ मिनिस्टर रहते हुए अपनी जाति विशेष को राज्य स्तर पे, क्योंकि राज्य के, के अधिकार क्षेत्र में आता है, उसको ओबीसी कैटेगरी कर दिया। तो अब भाई मुझे बिल्कुल ठीक से याद आता है कि मेरे स्कूल में एक मेरे साथ के एक छात्र थे, मतलब ज्वेलर, Lucknow के बड़े ज्वेलर के लड़के थे, स्कूटर से आते थे, लेकिन चूंकि जो छात्रवृत्ति मिलती थी वो पुअर बॉयज स्कॉलरशिप लेते थे, इन मतलब स्कूल में भी लिए, कॉलेज में भी लिए, यूनिवर्सिटी में भी लिए, आते स्कूटर से थे और पिताजी उनके ज्वेलर थे, मतलब बड़े चांदी सोने के व्यापारी थे, अभी भी हैं। तो उसी तरह से जो जो मोदी जी का अपनी बात है कि हम ओबीसी हैं, आओगे सामान्य से खुद ही को ओबीसी कर लोगे और कहोगे हम ओबीसी हैं, और ओबीसी होने के बाद कम से कम इतना तो कर देते कि जाति जनगणना को होने नहीं दोगे, जाति जनगणना के अगेंस्ट आप दिखाई दे रहे हैं। दूसरा, इस पे काफी कुछ खड़गे जी ने बोला है। दूसरा उन्होंने जो ये दूसरा उन्होंने एक बात ये कही कि ये जो एस सी एस टी को बार बार मोदी जी कहते रहते हैं कि हमने प्रेसिडेंट दिया, हमने ये दिया, हमने एक वो दिया, उसका उन्होंने कंपैरिजन किया है। उन्होंने कहा कि जो भी महा जो राष्ट्र, राष्ट्रपति के पद पे है सब बहुत आदरणीय है, सबका बहुत सम्मान है, लेकिन कांग्रेस ने जो के आर नारायण जी को बनाया था, उनकी बुद्धिमत्ता, उनकी इंटेलेक्चुअल, उनका वो पहले जर्नलिस्ट थे, फिर वो भारत के राजदूत भी हुए कई जगह, फिर वो वाइस प्रेसिडेंट पहले बने, फिर प्रेसिडेंट बने, तो उससे कंपैरिजन के करके उन्होंने एक पैरेलल ड्रॉ करने की करने का लोगों को कहा है कि भाई ये दोनों के बीच में आप देख लीजिए। फिर खड़गे जी ने, क्योंकि मोदी जी बार बार इस चीज को करते हैं ना, ओबीसी मैं ये हूं, उसके बीच के कंपैरिजन को खड़गे जी ने बहुत स्पष्ट हुआ। वो कहते हैं मैं ओबीसी हूं, ओबीसी हूं। खड़गे जी ने स्पष्ट कहा भाई मैं तो शेड्यूल कास्ट हूं, मैं तो दलित समुदाय से आता हूं, वो तो जन्म उनका नहीं हुआ था, अपने आप ही बन गए ओबीसी। और उन्होंने कहा कि मेरा लंबा पॉलिटिकल कैरियर है, आप जब मुझे गाली देते हैं तो आप उस पूरे समुदाय को गाली देते हैं। तिरपन साल के कैरियर में एक बार चुनाव हारा हूं। उन्होंने कहा मुझे फोन करके गाली दी जाती है, मुझे, मैंने इसकी पुलिस रिपोर्ट की है, मुझे दिल्ली में गाली दी जाती है, मुझे कर्नाटक में आपके लोग गाली देते हैं। तो आप ये केवल मुझे नहीं गाली दे रहे हैं, आप पूरे उस दलित समाज को आप नेम शेमिंग, मेरी नेम शेमिंग करते हैं, पर्पज आपका उस दलित समाज का की तरफ टारगेट रहता है और गाली आप आप दे रहे हैं। दूसरा एक बात और कही आज खड़गे जी ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि आप लोकतंत्र को कितना कमजोर किया है पिछले दस साल की मोदी सरकार ने। उन्होंने डेटा दिया है कि पिछले दस सालों में मोदी जी की सरकार के नेतृत्व में बीजेपी पार्टी ने 411 एमएलए ने दल बदल किया है और मोदी सरकार ने इसी से सरकार गिराने और बनाने का काम किया। 411 एमएलए को तोड़ा गया है पिछले दस साल में, एक वो दिया। दूसरा उन्होंने कहा इलेक्टोरल बॉन्ड्स की बात की है कि चुनावी बॉन्ड जो बिजनेसमैन को, उद्योगपति को डरा के, धमका के उनके, उनसे चंदा वसूलने का जो एक आपने नया रूट निकाला है, वो सबके सामने जग जाहिर है, जिसपे सुप्रीम कोर्ट ही बैठा हुआ है चार साल पांच साल से कुछ कर ही नहीं रहा है। उन्होंने एक चीज और कही जो, जो दिखता है कि आपकी सरकार कॉरपोरेट का फेवर करती है, कॉरपोरेट को लोन देगी, कॉरपोरेट का लोन वेवर करेगी, नाम भी नहीं बताएगी, दस लाख से करोड़ से ऊपर का लोन वेवर कर देगी, नाम भी नहीं बताएगी। और इधर जो कमजोर वर्ग है जिनका पैसा नहीं है, उनके लिए कोई नौकरी का इजाफा नहीं होगा। ये कॉरपोरेट वाले भी पैसा लेके, मतलब कहीं नौकरी का कोई बंदोबस्त नहीं है। और उन्होंने चलते चलते एक चीज़ और कही, जो उनका कहना था कि जिस तरह से आपने राहुल गांधी के ऊपर आप राज्यसभा में अटैक करते हैं, ये शोभा नहीं देता है मोदी जी को, ये संसदीय परंपराओं के अगेंस्ट है कि जो व्यक्ति उस सदन का सदस्य ना हो उसकी गैर मौजूदगी में आप उसको गाली दे रहे हैं। अब दूसरी बात, उत्तर दक्षिण डिवाइड कितना वास्तविक, ये ये चर्चा एकदम से शुरू हुई है, इसके कई कारण हैं। ये मोदी जी इसको ट्विस्ट दे रहे हैं उत्तर दक्षिण का, ये उत्तर दक्षिण नहीं है, ये बेसिकली जो मोदी जी एक टर्म बोले हैं डबल इंजन सरकार और सिंगल इंजन सरकार का है। जो नॉन बीजेपी सरकार है उस त, उसको किस तरह से तंग किया जाता है ये सबके सामने है। मोदी जी उसको उत्तर दक्षिण का ट्विस्ट देके मेन इशू को किनारे करना चाह रहे हैं। देखिए दो चीजें हैं। पहली चीज तो ये समझ लीजिए कि जितनी नॉन बीजेपी सरकार है उनको एक गवर्नर साहब जाके केवल तंग करने का काम करते हैं, चाहे वो आरिफ मोहम्मद खान हो, चाहे टी रवि हो, चाहे अभी जो बिहार, जो झारखंड में हुआ वो सबने देखा, मतलब जहां पे जो है वो अपना है। धनखड़ साहब जब वेस्ट बंगाल में थे तो कितना वहां ममता बनर्जी को तंग करते, सबके सामने है। तो आप बेसिकली बीजेपी और नॉन बीजेपी सरकार में जो आप दो तरह का व्यवहार करते हैं, ये उसके अगेंस्ट प्रदर्शन है। कल क्या हुआ, कल सात तारीख को कर्नाटक का पूरा मंत्रिमंडल, मतलब उनके मुख्यमंत्री सिद्धारमैया, उनके deputy chief minister D K Shivakumar, बाकी सारे मंत्री, सारे एमपी, सारे एमएलए ने आके दिल्ली के जंतर मंतर पे एक बड़ा धरना किया, एक बड़ा प्रदर्शन किया। और उनकी जो मुख्य मांग थी, जिसके अगेंस्ट जो जब से मोदी जी इसको लेके बड़े विचलित हैं, उनकी मुख्य मांग ये थी कि महाराष्ट्र के बाद देश का नंबर दो राज्य रेवेन्यू कलेक्शन के रेवेन्यू के कलेक्शन के मामले में कर्नाटक है। और उनका कहना यह था कि कर्नाटक देश का दूसरा सबसे बड़ा राज्य रेवेन्यू देने के मामले में, और कर्नाटक का, और वो करीब चार लाख तीस हजार करोड़ का रेवेन्यू दिया है उसने अभी, और लेकिन जब उसको वापस मिलता है इस रेवेन्यू का, तो जैसे वो सौ रुपया कंट्रीब्यूट करता है तो कर्नाटका में केवल तेरह रुपया आता है। इसका जवाब नहीं, निर्मला सीतारमन जी ने एक बड़ा जवाब दिया है कि इसका मतलब है, लेकिन इसका जवाब नहीं दे रही है भाई, इसका जवाब भी तो होना चाहिए ना। और ये जवाब आज नहीं तो कल उठेगा ही उठेगा, ये वाजिब सवाल है। इसको लेकर मोदी जी नॉर्थ साउथ की बात करने लगे, उत्तर दक्षिण में बांट रहे हैं और ये कह रहे हैं कि आवर टैक्स आवर मनी, ये इस तरह की बातें कर रहे हैं। मैं एक छोटा सा वीडियो दिखा दे रहा हूं आपको मोदी जी का कि मोदी जी किस तरह से इसके बारे में कहते थे और क्या-क्या कहते थे।
हिंदुस्तान के किसी भी कोने में दर्द हो तो पीड़ा सबको होनी चाहिए। देश का एक कोना, अगर शरीर का एक अंग अगर काम नहीं करता है तो पूरा शरीर अपंग माना जाता है। हमें भारत को एक अंग अंगांगी भाव से देखना होना चाहिए, उसको टुकड़ों में नहीं देखना चाहिए। जिस प्रकार से हिंदी और भाषा बोली जा रही है, देश को तोड़ने के लिए, राजनीतिक स्वार्थ के लिए नए नैरेटिव गढ़े जा रहे हैं, एक पूरी सरकार मैदान में उतर करके उन भाषा गढ़ रही है। इससे बड़ा देश का दुर्भाग्य क्या हो सकता है?
दूसरा, खड़गे जी ने और कांग्रेस ने जो कल ब्लैक जो Black Paper निकाला है मोदी जी की पुरानी, उसमें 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 उन्होंने रेफरेंस दिया है कि मोदी जी जब गुजरात के चीफ मिनिस्टर थे तब वो कहते थे कि जो भी स्टेट, राज्य का जो भी रेवेन्यू आए उसका 50% मिलना चाहिए स्टेट को। ये मोदी जी की डिमांड थी। और उस समय उन्होंने कहा था कि गुजरात को जो गुजरात जो 48,600 करोड़ रुपया देता है, ये उनकी फिगर्स हैं, उसको सिर्फ 2.5% वापस मिलता है। ये मोदी जी का कहना है। अब वो उनको उत्तर दक्षिण की आप झगड़ा लगा रहे हैं, ये आप कहते थे भाई, आप कहते थे कि वाजिब चीज वाप, वापस मिलनी चाहिए, ये कोई और नहीं कहता था। पैर, अच्छा, <clears throat> मोदी जी ने जो जो कहा अभी जो आपने इसमें देखा इस क्लिप में, मोदी जी कह रहे हैं कि अगर पैर में पीड़ा होती है तो हाथ को भी असर होता है, हाथ में भी दर्द होता है। मोदी जी, मणिपुर क्या आपके शरीर का अंग नहीं है? भारत के शरीर का अंग नहीं है? आप बार बार कह रहे हैं कि भारत एक शरीर है, उसके किसी भी अंग में पीड़ा होती है तो पूरे शरीर को दिक्कत होती है, वेदना होती है। तो मणिपुर की वेदना की कब बात करेंगे, कब इलाज करेंगे उसका? जम्मू कश्मीर क्या आपका शरीर नहीं है? आप तो बिहार के डीएनए को, को की बात करते थे, ये आप थे, याद है ना? वो एक वीडियो भी लगा दे रहा हूं, जब नीतीश कुमार जी ने कहा था कि अपना सिर का बाल और नाखून काट के डीएनए के लिए इनको प्रधान प्रधानमंत्री के रूप में आपने बिहार के डीएनए को के बारे में क्वेश्चन मार्क पूछा था, वो भी लग जा रहा है।
मेरे डीएनए को गड़बड़ कहा। मैं कौन हूं? मैं आपका हूं, आपका प्रतिनिधित्व करता हूं। कहा डीएनए गड़बड़ है। आज बिहार के लोग अपना अपना बाल और नाखून काट करके डीएनए जांच के लिए अपना सैंपल इकट्ठा कर रहे हैं।
और हमको बताया है कि कल से प्रधानमंत्री जी के कार्यालय में डीएनए टेस्ट के लिए सैंपल भेजा जाना शुरू हो जाएगा कि जांच करा दीजिए। अब ये चुनौती दी है बिहार के लोगों को, हमारे स्वाभिमान को ललकारा है। वो मुझको कहते हैं अहंकारी है, अहंकार मेरे खून में नहीं है, लेकिन रोम रोम रग रग में स्वाभिमान है, उसके साथ हम कोई सौदा नहीं कर सकते। हमारे डीएनए को वो चुनौती देते हैं जिनके पूर्वजों का देश की आजादी की लड़ाई में कोई योगदान नहीं था, वो हमारे डीएनए को चुनौती देते हैं।
अब आज पिनारी विजयन साहब ऑफ, ऑफ केरला और जो डीएमके है स्टालिन साहब वाले, उसके टीआर बालू के नेतृत्व में आज दिल्ली में इन लोग भी प्रोटेस्ट कर रहे हैं। ये कह रहे हैं कि सेंटर उनका हिस्सा रिलीज नहीं करता है, लेट करता है, हमें दिक्कत हो रही है स्टेट चलाने में। अगर आपको याद हो, ममता बनर्जी ने पिछली बार कितना हल्ला इसमें मचा था जब उन्होंने कहा था कि भाई ये जीएसटी का हमारा पोर्शन ही नहीं देते हैं, दूसरा क्या बेईमानी करते हैं सेंटर। मैं बेईमानी इसलिए कह रहा हूं कि वो सेस और इस तरह के टैक्स लगाता है जिसमें वो सेस लगा के पैसा ले लेता है, जिसमें कहता है कि नहीं नहीं सेंटर का इससे कोई मतलब नहीं। इन सब चीजों पे बात हुई है। डबल इंजन सरकार आप बोलते रहे हो, इसका भेदभाव आप करते हो स्टेट वर्सेस स्टेट का, ये आप करते हो कि डबल इंजन सरकार, ये भेदभाव की क्या क ख ग आपने शुरू किया हुआ है। और मोदी जी चेत जाइए, पूरा देश एक है, आप पूरे देश के प्रधानमंत्री हैं, आप केवल भाजपा रूल्ड स्टेट के प्रधानमंत्री नहीं हैं। जब आप जाके वहां डबल, डबल इंजन डबल इंजन करते हैं तो ये उचित नहीं है, ये असंवैधानिक है। और जितनी जल्दी इस चीज को मोदी जी आप समझ जाएंगे उतना हितकारी इस देश के लिए होगा। मैं अंतिम बात चलते चलते, शरद पवार साहब क्यों बचते हैं अजीत पवार पर कार्रवाई करने से, ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि शरद पवार साहब अभी जो ओरिजिनल एनसीपी मान लिया गया, अजीत, अजीत पवार साहब की एनसीपी को घड़ी चुनाव चिन्ह उनको दे दिया गया, अजीत शरद पवार साहब की एनसीपी, एनसीपी शरद चंद पवार के नाम से अब हो गई, उनको बरगद सिंबल मिल गया। हालांकि बरगद सिंबल पुराना सोशलिस्ट पार्टी का सिंबल हुआ करता था। अ, मुख्य कारण यह है जो मुझे लगता है कि एनसीपी के पास संपत्ति बहुत है, ऑफिस और जो भी उनका एफडी एफडी रहती है, उसको लेके शायद आ, मुझे लगता है शरद पवार साहब तो सारा कुछ लेखा जोखा रखते हैं कि भाई ज़्यादा हल्ला मचाओगे क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा। थोड़ा शरद पवार साहब को और स्पष्टता और, और पारदर्शिता लाना चाहिए, कहाँ पे उनका पारिवारिक जिम्मेदारी या पारिवारिक चीज़ खत्म होती है और कहाँ पे उनकी पार्टी की जिम्मेदारी होती है, ये क्लियर कट लाइन होनी चाहिए, जो थोड़ी लाइन अभी हो गई है।
इलेक्शन कमीशन ऑफ India का निर्णय एक्सपेक्टेड लाइन पे था, लेकिन मुझे सिर्फ एक चीज़ लगती है कि जैसे शिवसेना का हाल किया गया, उद्धव ठाकरे आ गए, जैसे अजीत मतलब एनसीपी का हाल किया गया, ट्रंकेटेड एनसीपी है। दो चीज़ें हुई हैं, एक तो महागठबंधन में कांग्रेस की स्थिति ज़्यादा मजबूत हो गई है महाराष्ट्र में। दूसरा मुझे ऐसा लगता है कि अभी जो भी कर ले ये अटकलें हैं, असली टेस्ट इलेक्शन के समय है, क्योंकि एक बड़े वर्ग का ये मानना है कि उद्धव ठाकरे की ही सेना को असली शिवसेना का स्टेटस मिलेगा लोगों के द्वारा जब वो इलेक्शन में आएंगे। चलते चलते मैं सिर्फ इतना कह दूं कि जब शरद पवार साहब, अगर आपको याद हो, जब शिवसेना, जब इनकी पार्टी टूटी थी अजीत पवार, तो ये कितना हल वो कहे थे कि मैं अब दौरा करूंगा, मैं कल से दौरा करूंगा, लेकिन एक आध दिन बाद वो दौरा करते हुए पिछले दो चार महीने में मुझे तो नहीं दिखाई दिए हैं। तो it is high time that Sharad Pawar साहब, अगर वो आप दौरा करेंगे तो आपकी पार्टी के लिए भी अच्छा है, इंडियन अलायंस के लिए भी अच्छा है, और अगर आप बीजेपी को 2024 में हराना चाहते हैं तो उसमें वो बहुत कारगर सिद्ध होगा। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू.